केंद्रिय विध्याले के प्रचार रह सदानन सिंग यादब से 15 लाख रंगदारी मांगने वाले कोशिवहर पुलिस ने गिरफतार कर सलाखों के पीछे भेज दिया है पुलिस अधिक्षक संतोस कुमार ने प्रेस बढ़ता कर बताया है कि प्रचार रह केंद्रिय विध्याले की सदानन सिंग यादब से मोबाइल पर मेसेज भेज कर एवम फोन कर रंगदारी में 15 लाख रुपे की मांग की गई थी रंगदारी मांगने वाला मेसेज में सेम को माहकाल उल्लेक किया था और रगदारी की मान की जा रही थी और धमकी भी दिया जा रहा था तो मेसेज में यह लोग अपने को महाकाल का उलेख करते थे कि यह महाकाल है और अगर यह 15 लाग की रगदारी नहीं देंगे तो इनकी जान जा सकती है जान से मानने की धमकी देगता रहेती हैं तो कई वर उसका हुआ तो लोगों ने सीवर थाने में कांग जज कराया 219 और हम लोगों ने उसको अनुशंधान में यह क्लियर हो गया कि कौन सा ग्रूप काम कर रहा था और उसको जो घटना में प्रियूप यानि रमिदारी मागने के लिए जो मॉवाइल प्रियूप किया जा रहा था उस मॉवाइल के साथ उस अपरादी को भी गिरफतार कर लिय सफिकारिय गया और उसके द्वारा स्वेन इस एक गटना को कारिच करने का उन्होंने स्विकहर किया और साथे उनके पूरे ग्रूप में जो लोग सामिल हैं उनके सहयोगी हैं, उनके बारे में भी उन्होंने बताया है, जिसे सत्यापन करके उसकी गिरफतारी के लिए लगाता सर्वेमारी की जाए।